लॉकडाउन के दौरान बॉलीवुड के एक्टर्स एक्ट्रेसेस ने रेसिपीज बनाकर सोशल मीडिया पर पोस्ट किए। किसी ने योगा और फिटनेस करते वीडियो बनाई, यानी इस लॉकडाउन में इन सबने क्या-क्या किया वो सब सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों तक पहुंचता रहा। शायद इन एक्टर्स के लिए लॉकडाउन किसी वेकेशन से कम नहीं था, लेकिन डायरेक्टर रोहित शेट्टी ने इस लॉकडाउन का ठीक से उपयोग किया और अपने उस प्रोजेक्ट पर काम किया जिसे वो 5-6 सालों से पेंडिंग छोड़े बैठे थे। ये प्रोजेक्ट था 1982 की फिल्म अंगूर का रीमेक। इस लॉकडाउन के दौरान न केवल उन्होंने स्क्रिप्ट पर काम किया बल्कि फिल्म के लीड एक्टर के लिए रणवीर सिंह को फाइनल भी कर लिया। आपको बता दें कि रणवीर सिंह से पहले 2015 में रोहित शेट्टी इस फिल्म के लीड रोल के लिए शाहरुख खान को लेना चाहते थे। दोनों के बीच बातचीत भी हुई और फिर दोनों अपने अपने कामों में व्यस्त हो गए। धीरे धीरे बात आई गई हो गई। शाहरुख खान अपने काम में लग गए और रोहित शेट्टी ने भी उस वक्त ये आइडिया ड्रॉप कर दिया। लेकिन अब इस लॉकडाउन का फायदा उठाते हुए उन्होंने फिल्म शुरू करने की ठान ली है। जैसे कि आप सबको पता ही होगा कि अंगूर फिल्म में संजीव कुमार का डबल रोल था। ऐसे में फिल्म के लिए एक्ट्रेस भी दो चाहिए होंगी। रणवीर सिंह को फाइनल करने के बाद एक्ट्रेस का चयन होने में देरी हो रही थी, लेकिन अब यह भी फाइनल हो चुका है कि इस फिल्म में कौन सी एक्ट्रेस होंगी। जी हां, फिल्म में दो एक्ट्रेसेस को साइन किया गया है। पहली एक्ट्रेस होंगी जैकलीन फर्नांडिस और दूसरी एक्ट्रेस होंगी पूजा हेगड़े, जो साउथ की फिल्मों में काम कर चुकी हैं। पूजा हेगड़े प्रभास के साथ फिल्म राधे श्याम की शूटिंग में व्यस्त हैं, जो जल्दी ही कंप्लीट होने वाली है, जिसके बाद शायद वो अंगूर के इस रीमेक को शुरू करेंगी। हालांकि आधिकारिक तौर पर इन दोनों की पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन दोनों से बात हो चुकी है और जल्दी ही आधिकारिक तौर पर भी इस फिल्म के लिए वो चुन ली जाएंगी। लीड एक्टर और एक्ट्रेसेस के रोल फाइनल होने के बाद अब एक और इंपॉर्टेंट कैरेक्टर का इंतजार रहेगा, यानी देवन वर्मा वाले रोल के लिए, क्योंकि अंगूर फिल्म में देवन वर्मा वाला किरदार संजीव कुमार के किरदार के बराबर इंपॉर्टेंस रखता है। इस किरदार के लिए रोहित शेट्टी किसको फाइनल करेंगे, ये भी देखना दिलचस्प रहेगा। इसी तरह की तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।